राजस्थान विधानसभा चुनाव में नाम वापसी के बाद अब चुनाव प्रचार परवान चढ़ने लग गया है। जयपुर जिले की 19 सीटों पर भी भाजपा-कांग्रेस ने अपना प्रचार अभियान तेज कर दिया है। दोनों ही दल विधानसभा चुनाव में अपनी-अपनी जीत के दावे कर रहे हैं। बीजेपी गहलोत सरकार को विफल बताते हुए बीजेपी की सरकार बनाने का दावा कर रही है। वहीं कांग्रेस अपनी सरकार के कामकाज की तारीफ करते हुए सरकार रिपीट करने का पूरा दावा कर रही है। वहीं दूसरी ओर बीजेपी के लिए तुष्टिकरण, पेपर लीक मामला, भ्रष्टाचार, महिला अपराध, सांप्रदायिक तनाव की घटनाएं और बिगड़ती कानून व्यवस्था बड़े चुनावी मुद्दे हैं। कांग्रेस सरकार को विफल बताते हुए बीजेपी प्रत्याशी जनता के बीच इन मुद्दों को लेकर जा रहे हैं। साथ ही पिछले चुनाव में कांग्रेस पार्टी की ओर से अपने चुनाव घोषणा पत्र में किए गए वादों को पूरा नहीं करने की बात भी जनता को बता रहे हैं। अब आने वाले दिनों में दोनों ही दल अपने स्टार प्रचारकों को भी चुनावी मैदान में उतारने वाले हैं। दोनों ही दलों ने अपने स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है। जयपुर जिले की अधिकांश सीटों पर स्टार प्रचारकों के दौरे कराए जाने की डिमांड दोनों ही दलों के प्रत्याशियों की ओर से लगातार की जा रही है। दरअसल इस बार सरकार रिपीट होने का दावा कर रही कांग्रेस को अपनी सरकार की योजनाओं और पांच साल की उपलब्धियों का भरोसा है। कांग्रेस प्रत्याशी भी जनता के बीच इन्हीं योजनाओं को गिनाकर वोट मांग रहे हैं। खासकर चिरंजीवी योजना, वृद्धावस्था पेंशन, सामाजिक सुरक्षा, मुफ्त दवा और जांच योजना, शहरी रोजगार गारंटी योजना, ओल्ड पेंशन स्कीम जैसी योजनाओं को भुना रहे हैं। वहीं भाजपा केंद्र सरकार की नीतियों से जनता को अवगत करा रही है। युवाओं को साधने के लिए सरकार की ओर से किए गए कामकाज गिनाए जा रहे हैं। प्रचार के दौरान कांग्रेस प्रत्याशी सरकार की प्रमुख योजनाओं को लेकर तैयार की गई बुकलेट भी वितरित कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव के आखिरी दौर में अब जीत के समीकरण साधने के लिए उम्मीदवार पूरी ताकत झोंक रहे हैं। जनसंपर्क का दौर जारी है और बीते 15 से 20 दिनों के दौरान उम्मीदवारों ने क्षेत्र के सभी वार्डों, मोहल्ले, गांव, ग्राम पंचायत नाप लिए हैं। घोषणाओं, दावों, वायदों के बीच उम्मीदवारों ने अपने पक्ष में माहौल बनाने समर्थकों की फौज को भी दौड़ा दिया है। लेकिन इस बीच उम्मीदवार कहीं से कोई चूक नहीं करना चाह रहे हैं। उम्मीदवारों के साथ ही उनके समर्थक अब पूरी तरह से लगे हुए हैं। सूत्र बताते हैं कि असंतुलित क्षेत्रों को साधने के बाद अब उम्मीदवारों का फोकस उन क्षेत्रों पर हो गया है जहां से उनकी पार्टी को मत कम मिले थे या पिछले चुनाव में प्रतिद्वंदी के अलावा अन्य उम्मीदवारों ने वोट काटने की भूमिका निभाई थी। दीपावली के महापर्व पर भी उम्मीदवारों ने सुबह के समय जनसंपर्क कर शाम को पूजन के बाद भी फोन करके लोगों को साधा।
समर्थक बताते हैं कि नेताजी के साथ ही परिवार के सदस्य भी चुनावी रणनीति बनाने में जुटे हुए हैं। यानी कि राजस्थान के रण को जीतने के लिए सभी राजनीतिक दल तरह-तरह के जतन कर रहे हैं और जीत का परचम फहराने की पूरी कोशिश हो रही है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।